आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। देश में कोरोना संक्रमित लोगों की कुल संख्या नब्बे लाख पचास हजार पांच सौ अट्ठानबे हो गई है। अब तक देश में कोरोना के चौरासी लाख अठहत्तर हजार एक सौ चौबीस रोगी ठीक हो चुके हैं। ठीक होने की दर तिरानबे दशमलव छह सात प्रतिशत हो गई है। देश में इस समय कोविड के सक्रिय मरीजों की संख्या चार लाख उनतालीस हजार सात सौ सैंतालीस है। प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या एक लाख नब्बे हजार तक पहुंच गई है। वहीं अब तक एक लाख छिहत्तर हजार से अधिक मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। प्रदेश में बढ़ते संक्रमण के कारण सरकार ने भोपाल, इंदौर, विदिशा सहित पांच शहरों में आज से रात का कर्फ्यू लगाने का फैसला किया है। भोपाल और इंदौर में अब तीन सौ के करीब मरीज मिल रहे हैं। विदिशा में तेईस नवंबर को अक्षय नवमी पर लगने वाले प्राचीन उदयगिरी मेले का आयोजन निरस्त कर दिया गया है। उधर छिंदवाड़ा में गुरुवार को बारह और शुक्रवार को अठारह नए संक्रमित मिलने से जिले में कोरोना मरीजों की संख्या दो हजार के पार हो गई है। आगरमालवा जिले में भी सात कोरोना पॉजिटिव मिलने के साथ ही संक्रमितों का आंकड़ा पांच सौ अट्ठाईस तक पहुंच गया है। इनमें से चार सौ तिहत्तर मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने आरोग्य सेतु ऐप का बैकएंड कोड जारी कर दिया है। बैकएंड कोड किसी भी मोबाइल ऐप का डेटा संग्रहण करने और सुरक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। मंत्रालय ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के खिलाफ लड़ाई में आरोग्य सेतु ऐप उपयोगी सिद्ध हुआ है और इस ऐप के बैकएंड कोड को जारी करना पूर्ण पारदर्शिता के प्रति सरकार की प्रतिबद्धता दर्शाता है। मंत्रालय ने कहा है कि सोलह करोड़ पैंतालीस लाख से अधिक लोगों ने आरोग्य सेतु ऐप को डाउनलोड किया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश में सरकारी और गैर सरकारी क्षेत्रों में रोजगार के अधिक से अधिक अवसर सृजित कर सभी को रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। सभी सरकारी रिक्त पदों पर शीघ्र नियुक्तियां की जाएंगी। मुख्यमंत्री कल मंत्रालय में रोजगार के अवसर सृजित करने संबंधी बैठक ले रहे थे। श्री चौहान ने कहा कि पर्यटन क्षेत्र में रोजगार के विशेष अवसर हैं। इसके लिए बफर में सफर, जंगल सफारी, धार्मिक पर्यटन, ग्रामीण पर्यटन, जल पर्यटन आदि को बढ़ावा दिया जाएगा। अधिवक्ता विजय कुमार चौधरी को स्टेट बार काउंसिल का अध्यक्ष चुना गया है। आज जबलपुर में संपन्न हुए चुनाव में उन्हें पच्चीस में से जरूरी तेरह से अधिक सदस्यों का समर्थन मिला है। श्री चौधरी भोपाल के हैं। आज विश्व टेलीविजन दिवस है। संयुक्त राष्ट्र ने निर्णय लेने की प्रक्रिया में श्रव्य दृश्य संचार माध्यम के प्रभाव और अन्य प्रमुख विषयों पर ध्यान केन्द्रित करने की इसकी क्षमता को स्वीकार करते हुए उन्नीस सौ छियानवे में यह दिवस मनाने का प्रस्ताव पारित किया था। तभी से हर साल इक्कीस नवंबर को विश्व टेलीविजन दिवस मनाया जाता है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी इस अवसर पर अपनी शुभकामनाएं प्रेषित की हैं।
चार दिन का छठ पर्व आज प्रदेश के विभिन्न भागों में उदित सूर्य को अर्घ देने के बाद सम्पन्न हो गया। छठ पर्व बुधवार को शुरू हुआ था और आज श्रद्धालुओं ने उगते सूर्य को प्रातः अर्घ देकर और छठ प्रसाद ग्रहण कर अपना छत्तीस घंटे लंबा उपवास समाप्त किया। इस अनुष्ठान को पारण कहा जाता है। इस साल छठ का त्योहार कोविड महामारी की स्थिति के बीच मनाया गया। अनेक लोगों ने अपने घर में ही कृत्रिम तालाब और जलाशय बनाकर कोविड नाइन्टीन के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए सूर्य देवता की उपासना की। जबलपुर में भी कोविड नाइन्टीन के नियमों का पालन करते हुए ग्वारीघाट, तिलवारा घाट समेत शहर के प्रमुख जलाशयों में छठ पर्व मनाया गया। अनूपपुर और सतना में भी छठ पर्व पर पारंपरिक उत्साह देखने को मिला। प्रदेश में जनजातीय गौरव दिवस मनाया जा रहा है। उमरिया जिले में 25 नवंबर को और बड़वानी जिले में 27 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस मनाया जाएगा। जनजातीय गौरव दिवस के अंतर्गत बड़वानी जिले में एक हजार तथा उमरिया जिले में अट्ठाईस वनाधिकार पट्टों का वितरण किया जाएगा। प्रदेश में समरस छात्रावासों की स्थापना भी की जाएगी, जिनमें अनुसूचित जनजाति वर्ग के विद्यार्थियों के साथ ही अन्य वर्ग के विद्यार्थी भी रहेंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय की अटल भूजल योजना में टीकमगढ़ जिले के बल्देवगढ़ और पलेरा ब्लॉक को शामिल किया गया है। इन विकासखंडों में जल संवर्धन कार्यों को समय सीमा में पूरा करने के निर्देश दिए गए हैं। छिंदवाड़ा जिले में चौरई मार्ग पर देर रात एक सड़क हादसे में दो लोगों की मौत हो गई, वहीं चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। राज्य मंत्री रामखेलावन पटेल ने सतना जिले के ग्राम लालपुर में ग्रामीणों को प्रदेश सरकार की कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी। बुलेटिन के अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।